दोस्तों यह जानकर आपको बहुत खुशी होगी कि 92 साल के तेलगू सिनिमा के इतिहास में जहां आज तक बड़ी से बड़ी फिल्में भी कुछ नहीं उखाड पाई वहां हनुमान जी ने अपना भगवा ध्वज लहरा दिया है जी हाँ अब यह कैसे और कब हुआ उसके बारे में आज हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले साल 2024 साउथ इंडियन सिनिमा के लिए धमा के दार साबित हुआ है मकर संकरांती के दिन लगभग पूरे भारत में 9 से 10 फिल्में आपस में क्लैश हुई थी जिसमें थी महेश बाबू की गुंटूर कारम, वेंगटेश की सैंधव, धनुष की कैप्टन मिलर, विजय सेतुपती की मेरी क्रिसमस, प्रशांत वर्मा की हनुमान, इसके साथ भोजपूरी, मराथी, गुजराती, बंगाली सहित सभी रिजनल सिनिमा की फिल्में आपस मे क्लैश हुई थी, लेकिन इनमें सबसे फेमस थी महेश बाबू की गुंटूर कारम, लेकिन अब इसे इतिफाक कहिए या प्री प्लांड बॉलिवुट की मेरी क्रिसमस को छोड़ कर सारी रिजनल सिनिमा की फिल्में प्रॉफिटेबल और सूपर हिट साभी थुई, बॉलि पर रिलीज की गई थी, जबकि गुंटूर कारम सिर्फ साउथ तकी सीमित थी, रिलीज होते ही हनुमान पर चारों तरब से प्यार बरसने लगा, चाहे कहानी हो, एक्टिंग हो, या फिर वी एफेक्स हो, सभी कैटेगरी में इसे फुल मार्क्स मिले, और इसी कही है नतीज रिलीज के 25 दिन के बाद भी या फिल्म प्रॉफिटेबल कमाई कर रही है, लेकिन खास बात तो या है, जो अब तक तेलगू सिनेमा में नहीं हुआ था, वो हनुमान ने कर दिखाया है, बॉक्स आफिस के एक रिपोर्ट के मुताबित, 92 सालों के तेलगू सिनेमा के इतिह जैसे बॉक्स आफिस पर अच्छा रिस्पॉंस नहीं दे पाती है, लेकिन हनुमान ने इस मित को हमेशा हमेशा के लिए तोड़ दिया है, इस फिल्म को सिर्फ टेलगू ही नहीं, बलकि हिंदी बिल्ट में भी काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है, वो भी बीना किसी खास प्रमोशन के, जब यह रितिक रोशन की फाइटर के सामने टिक गई तो अब इसका कोई कुछ नहीं उखाड सकता, उम्मीद तो यह लगाई जा रही है कि यह फिल्म 500 करोड के माइल स्टोन को टेच कर सकती है, हनुमान की सफलता के साथ ही इसके राइटर और डिरेक्टर प करने वाले हैं, खैर देखते हैं क्या होता है, लेकिन जो भी हो, इतना तो कनफर्म है कि जै हनुमान 1000 करोड का बिजनेस तो आराम से करेगी, क्योंकि हनुमान जी के सिर्फ कैमियों ने जब इतना तहलका मचा दिया है, तो जब स्वैम हनुमान जी दिखेंगे, तब तो सियावर राम चंद्रगी जय